अच्छा जी, सो हमने ये देखा कि दो Rational Expressions को हम ऐड कैसे कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं, या अगर उनको आपस में मल्टीप्लाई करना हो तो तब कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। सो एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो बाकी है वो है कि एक Rational Expressions को अगर हमने जो है डिवाइड करना हो दूसरे Rational Expression से। सपोज कर लें मेरे पास टू Rational Expressions है, एक मेरे पास है P one Q sorry P one of x divided by Q one of x और दूसरा मेरे पास बन रहा है P two of x divided by Q two of x. अगर मैंने इन दोनों को आपस में जो है डिवाइड करना हो, क्या करना हो इनको आपस में डिवाइड करना हो, सो हम क्या करेंगे, आ, इसको डिवाइड करने का क्या प्रोसीजर है, हम क्या करेंगे कि P one of x divided by Q one of x, ये जो डिवाइड है इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे, इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे मल्टीप्लाई में। मल्टीप्लाई में जब कन्वर्ट करेंगे तो ये जो डिवाइड के बाद जो दूसरा एक Rational Expression है इसको हम इंटरचेंज करेंगे, इसका जो न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर है इसको आपस में क्या करेंगे, इंटरचेंज करेंगे, तब्दील करेंगे, यानी डिनोमिनेटर जो है वो न्यूमरेटर बन जाएगा, न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर बन जाएगा। तो कैसे होगा, ये हमारे पास आएगा Q of Q two of x divided by P two of x. अब मज़ीद जो है इसको जब हम थोड़ा सा मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास आएगा P one of x multiply हो रहा है किसके साथ, क्यू टू ऑफ एक्स के साथ। इसी तरह क्यू वन ऑफ एक्स जो है मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, किस चीज़ के साथ, पी टू ऑफ एक्स के साथ। सो, अगर आप जो है दो Rational Expressions को आपस में, या सॉरी एक Rational Expression को आप डिवाइड कर रहे हो दूसरे Rational Expression से, सो बेसिकली क्या होगा कि उसका आंसर क्या आएगा, ये चीज़, ठीक है। हम क्या करेंगे कि डिवाइड को हम कन्वर्ट करेंगे मल्टीप्लाई में, और जो डिवाइड के बाद जो दूसरा एक Rational Expression है उसको हम क्या कर, करेंगे, इंटरचेंज करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, फ्लिप करेंगे, ठीक है। और फ्लिप करने के बाद जो हमको सिंपली आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई करना होगा इनको आपस में, ठीक है। सपोज कर लें एक एग्जांपल ले लेते हैं। Let suppose हमारे पास एक एग्जांपल है, Eight x square divided by x y plus x square y square. ये मेरे पास एक Rational Expression है। Divide by sixteen x square, sorry sixteen x four divided by one plus x y. अब अगर मैंने इन दोनों को आपस में क्या करना हो, डिवाइड करना हो, तो हम क्या करेंगे, eight x square divided by x y plus x square y square. ये जो डिवाइड है, हमने क्या कहा था कि डिवाइड को हम कन्वर्ट कर लेंगे किस चीज़ में, मल्टीप्लाई में। और ये जो दूसरा एक्सप्रेशन है उसको क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, वो बन जाएगा one plus x y divided by sixteen x four. So मज़ीद सॉल्व करते हैं इसको। आप सिंपली क्या करना है कि जो आम, हमने क्या करना है कि न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई करना है और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। तो हम लिखेंगे eight x square multiplied by one plus x y divided by, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक्स वाई। अच्छा, इन दोनों में से अगर हम देखें तो एक्स वाई जो है वो इन दोनों में कॉमन बेसिकली ये x y into x y है, इसीलिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बना हुआ है, ठीक है। सो एक्स वाई मैं इसमें से कॉमन लूंगा तो मेरे पास बनेगा one plus x y, one plus x y. अच्छा, उसके बाद क्या है, ये क्या लिखा हुआ है, सिक्सटीन एक्स फोर, ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक हो गया। तो अगर हम थोड़ा सा मजीद देख लें कि one plus x y, one plus x y को जो है कैंसिल कर लेगा, एट वन ज़ार एट, एट टू ज़ार सिक्सटीन। इसी तरह ये एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर जो है वो कैंसिल कर लेगा, यहाँ से दो एक्स को कैंसिल कर लेगा, दो जो है वो बच जाएंगे, ठीक है। सो हमारे पास ऊपर सिर्फ और सिर्फ वन बच गया, नीचे हमारे पास जो है बचा हुआ है एक्स वाई इंटू, यहाँ पे जो है बच गया हमारे पास टू और यहाँ पे है एक्स स्क्वायर, दो एक्स जो है वो कैंसिल हो गए थे, दो एक्स रह गए थे। सो ये हमारे पास बन जाएगा one upon One upon x y multiplied by two x square basically x जो है वो क्या हो जाएगा? क्यूब हो जाएगा। तो हमारे पास आएगा टू एक्स क्यूब वाई। ये आंसर है किस चीज़ का, जब जब हम इन दो एक्सप्रेशंस को आपस में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, इसी तरह अगर हमारे पास कोई algebric एक्सप्रेशन हो और हमने उसकी वैल्यू फाइंड करना हो कुछ रियल नंबर्स पे, सपोज कर लें हमारे पास एक algebric एक्सप्रेशन है x plus y divided by x square, और मैं कहूँ कि इसकी वैल्यू हम फाइंड करते हैं अगर x की वैल्यू जो है वो हो टू, बल्कि ओके फाइन, y की वैल्यू हो थ्री, सो फिर क्या होगा? सो हमने क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ ये करना है कि जहाँ जहाँ x लिखा हुआ है x की वैल्यू को हमने टू करना है और y की वैल्यू को हमने करना है थ्री। हम पहले ही इस बात को डिस्कस कर चुके हैं कि जो हमारे पास x, y, z वगैरह है इनको वेरिएबल्स कहते हैं। इनके वैल्यू जो है वो कुछ भी हो सकते हैं। इनकी वैल्यू टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फोर भी हो सकता है। लेकिन अगर हम फिक्स कर लें कि फॉर एग्जांपल हमने देखना हो कि x की वैल्यू अगर टू हो तो तब इस पूरे algebric एक्सप्रेशन की क्या वैल्यू बन सकती है, इस तरह हमने किसी ख़ास एक्स वाई वैल्यू पर इसको देखना हो तो हम क्या करेंगे, आ, हमने सिंपली क्या करना है कि इन एक्स और वाई की जगह पर उनकी वैल्यूज़ को पुट करना होगा। सो हमने कहेंगे x is equal to क्या है टू प्लस वाई की जगह पर क्या पुट करना है three divided by x square है और x की वैल्यू क्या है टू, सो टू का स्क्वायर बन जाएगा। सो हम लिखेंगे two plus three is five, two का square is four. So x plus y divided by x square को अगर आप जो है उसकी वैल्यू पुट करते हो, क्या वैल्यू पुट करते हो, x is equal to two और y is equal to three, तो आंसर कितना आएगा फाइव अपॉन फोर।